गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज का हमारा विषय है अपेक्षित घनत्व। जल के सापेक्ष में किसी वस्तु के घनत्व को उसका अपेक्षित घनत्व कहते हैं। अपेक्षित घनत्व मात्रकहीन राशि है। लोहे का एक गोला पारे पर तैरता है, किंतु पानी में जैसे ही उसको डुबाते हैं, पानी में रखते हैं तो वो डूब जाता है, क्योंकि लोहे का अपेक्षित घनत्व पारे से कम और पानी से अधिक होता है। जब बर्फ पानी में तैरता है तो उसके आयतन का एक बटे दस भाग पानी के ऊपर और नौ बटे दस भाग पानी के नीचे। नीचे हिमखंड ऊपर से न पिघलकर वो नीचे से पिघलता है, क्योंकि नीचे दाब अधिक होने के कारण उस बर्फ़ का गलनांक कम होता है। घनत्व तथा अपेक्षित घनत्व में संबंधित सूत्र। घनत्व घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। वस्तु का घनत्व, वस्तु का जल में डूबा हुआ भाग का आयतन गुने जल का घनत्व बटे वस्तु का आयतन। किसी पिंड का अपेक्षित घनत्व बराबर पिंड का घनत्व बटे जल का घनत्व। वस्तु का अपेक्षित घनत्व बराबर वस्तु का द्रव में डूबा हुआ आयतन बटे वस्तु का कुल आयतन। कुछ चीज़ हमें जाननी जरूरी है, जैसे जल का घनत्व क्या होता है। जल का घनत्व एक हज़ार किलोग्राम प्रति घन मीटर या एक ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। बर्फ का घनत्व 900 केजी प्रति घन मीटर या 0.9 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर।